नमस्कार दोस्तों, मैं आपका आपके ज्योतिष चैनल में हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज का यह ज्योतिष कार्यक्रम मैं आप सभी के सुझावों के आधार पर आपके सामने लाया हूं। जहां भी आप हैं वहीं से शुरुआत कीजिए। जो भी आपके पास है उसका उपयोग कीजिए और जो भी आप कर सकते हैं वह कीजिए। वर्ष 2024 बहुत शीघ्र ही आने वाला है। सबसे पहले मैं आप सभी को वर्ष 2024 की हार्दिक शुभकामनाएं देता हूं। मेरी कामना है कि आने वाला वर्ष आप सभी के लिए सुख शांति लेकर आए, आपकी सभी मनोकामनाएं पूरी हों। दोस्तों, सभी के मन में यह प्रश्न उठता है कि आने वाले वर्ष में शनि देव की स्थिति क्यों महत्वपूर्ण होती है। ऐसा इसलिए है क्योंकि शनि देव कर्मफलदाता हैं। जो भी फल हमें मिलता है वह हमारे कर्मों का फल होता है, जिसे शनि देव ही देते हैं। शनि देव को हमारे लेखा जोखा रखने का दायित्व सौंपा गया है। परमात्मा की इच्छा से सभी के मन में शनि देव के बारे में प्रश्न उठते हैं। शनि बहुत सारी चीजों के लिए जिम्मेदार ग्रह हैं। सभी के मन में यह प्रश्न उठता है कि भविष्य में शनि देव हमें कैसा फल देंगे, कहीं वे हमें कोई बुरा फल तो नहीं देंगे। कई लोगों को डर है कि शनि देव हमारे जीवन में नकारात्मकता न लाएं या हमारे रिश्तों को बिगाड़ न दें। वहीं कुछ लोगों को उम्मीद है कि शनि देव उन्हें गरीब से अमीर बना देंगे। वर्ष 2024 में शनिदेव कुछ विशेष राशियों पर अपना आशीर्वाद बनाए रखेंगे। जिन लोगों पर शनिदेव की कृपा बनी रहेगी वे रातों रात सफलता प्राप्त कर सकते हैं। शनिदेव का आशीर्वाद उन्हें स्टार बनने या करियर में तरक्की करने में मदद कर सकता है। शनिदेव की कृपा से वे व्यक्तिगत जीवन में भी सुख शांति प्राप्त कर सकते हैं। आइए हम चर्चा करें कि 2024 में शनिदेव किन राशियों पर अपना वरदान बनाए रखेंगे और उन्हें समृद्धि एवं सफलता का आशीर्वाद देंगे। दोस्तों, यह कार्यक्रम आपकी चंद्र राशि पर आधारित है, यानी आपकी जन्म कुंडली के मून साइन पर, नाम की राशि पर भी देख सकते हैं। अगर आप अपनी कुंडली का परामर्श लेना चाहते हैं तो नंबर सिर्फ चैनल और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में सबसे पहले दिया गया है। दोस्तों, वृषभ राशि पर शनि वाकई में मेहरबान हैं, क्योंकि वृषभ राशि के टेंथ हाउस में शनि देव ने राजयोग बनाया हुआ है। वो भी 30 साल बाद 2024 में जब शनि आपके टेंथ हाउस में रहेंगे। शनि का राजयोग टेंथ हाउस होता है, जो करियर और वृषभ राशि के लिए विशेष रूप से लाभदायक है। शनि देव राजयोग ग्रह माने जाते हैं और नवम भाव में स्थित हैं, यानी भाग्य और करियर दोनों की कमान शनि के पास है और वे बहुत अच्छे अर्थात प्रसन्न हैं। आपके लिए किसी भी प्रकार की साढ़े साती या बाधा नहीं है, इसलिए आप करियर में बहुत आगे बढ़ सकते हैं।
मेरी सलाह है कि बिना सोचे समझे फैसला लें और जल्द से जल्द प्रयास आरंभ कर दें। 2024 में निकलने के लिए शनि देव प्रसन्न है। आपको करियर से संबंधित और व्यापार से संबंधित भी बहुत अच्छा लाभ देंगे। तकनीकी, रसायन, इलेक्ट्रॉनिक्स, आयात निर्यात से संबंधित भी बहुत अच्छा लाभ मिलेगा। पर्यटन और यात्रा से भी बहुत अच्छा लाभ मिलेगा। वृषभ राशि के बाद कन्या राशि दूसरी राशि है। कन्या राशि के लिए शनिदेव एक वरदान है, क्योंकि शास्त्र कहते हैं कि छठे और ग्यारहवें घर में शनिदेव बहुत अच्छा प्रभाव डालते हैं। इसलिए कन्या राशि के लिए भी छठे घर में शनि का आना आपकी सालों की परेशानी को दूर करने में मदद करेगा। आपकी कोई साढ़े साती या शनि की ढैया नहीं है। छठे घर में शनि देव सबसे पहले आपको ऋण मुक्त करने में सक्षम बनाएंगे। शत्रुओं से मुक्ति दिलाने में भी शनि देव मदद करेंगे। वे बड़ी परेशानियों को दूर कर देंगे और कोर्ट कचहरी से भी मुक्ति दिला देंगे। 2024 में आपकी राशि धनु तीसरी राशि है, जिसमें साढ़े साती खत्म हो रही है। धनु राशि के तीसरे घर में शनि देव हैं। जैसा मैंने कहा, तीसरे घर में शनि देव बहुत अच्छा फल देते हैं। निसंदेह तीसरे घर में शनि के आने से आपकी मेहनत का फल आपके हाथ लगेगा। तीसरे घर में शनि देव की उपस्थिति से आप में साहस, पराक्रम और आत्मविश्वास में वृद्धि होगी और आपका आत्मबल मजबूत होगा। 2024 में धनु राशि के लिए कोई चिंता की बात नहीं है। इस दौरान शनि देव आपके रिश्तों और नातों में सुधार लाएंगे। आपकी परिपक्वता तो साढ़े साती में ही आ गई है, अब वह आपके काम आएगी। वर्ष 2024 में नया कार्यांतरण होने की आशा है। Makar rashi चौथी राशि है। 2023 में शनिदेव ने हमें कष्ट दिया था। आपको परिवार में तनाव और माता-पिता के स्वास्थ्य में परेशानी मिली थी, लेकिन 2024 में शनिदेव आपको उन सभी समस्याओं से दूर ले जाएंगे। चौथा वर्ष था और शनिदेव की स्वयं की राशि Makar rashi थी। Makar rashi वाले सोच रहे होंगे कि मैं यह सब कैसे बता रहा हूं। मैं आपको बताता हूं। शनिदेव का यह साल 2024 makar rashi के लिए एक अंतिम महीना है। मैंने शास्त्र में प्रैक्टिकल तौर पर सीखा है कि जब शनिदेव जाते हैं तो वे कर्म फलदाता होते हैं। एक कहावत है कि न्याय करना उनका काम है। दोस्तों, शनिदेव 2024 में आपकी साढ़े साती खत्म कर रहे हैं। ये Makar rashi के लिए बहुत अच्छा है क्योंकि आपके दूसरे घर में शनिदेव रहेंगे। 2024 में सबसे पहले आपके फाइनेंस को लेकर अच्छा रहेगा। मुझे आपसे गंभीरता से कहना है कि 2024 में Makar rashi के लिए कुछ बड़ा कार्य होने वाला है जो अभी तक आपके लिए नहीं हुआ है, क्योंकि शनिदेव की यह स्वयं की राशि है।
Makar rashi का यह सीधा सा अर्थ है कि या तो आपके लिए प्रमोशन के रास्ते खुलेंगे या फिर आपका ट्रांसफर होने का अच्छा योग है। जो लोग विदेश यात्रा करना चाहते हैं उनके लिए शनि देव का योग बन रहा है। शनि की दृष्टि पंचम भाव में है, इसलिए वे संतान के लिए अच्छे योग बनाएंगे। संतान के भविष्य के लिए ये बहुत ही अनुकूल समय है। 2024 में शनि देव अंतिम राशि कुंभ में मूल त्रिकोण में प्रवेश करेंगे। यह सैनिक राशि कुंभ के लिए बहुत ही अच्छा समय होगा, क्योंकि शनि देव कुंभ राशि को अत्यंत प्रिय मानते हैं। शनि देव के लिए कुंभ राशि सबसे प्रिय होती है, इसीलिए वहां पर वे मूल त्रिकोण बनाते हैं। 2024 में अगर आपकी कुंडली में शनि देव नीच के नहीं है और कमजोर भी नहीं है, तो मैं कहना चाहूंगा कि आपके लिए कहीं ना कहीं सुख सुविधाओं के मामले में 2024 बहुत अच्छा रहेगा। आप इस वर्ष लोहा खरीद सकते हैं, गाड़ी खरीद सकते हैं और प्रॉपर्टी में डील भी कर सकते हैं। मुझे ऐसा लगता है। कोर्ट कचहरी से संबंधित व्यवहारिक मामलों से शनि देव आपको बाहर निकालेंगे। जिन्हें ऋण लेना है या बड़ी खरीदारी करनी है, उनके लिए 24 में यह समय अच्छा रहेगा। शनि देव आपकी कुंडली में कमजोर और नीचे स्थित हैं, इसलिए वे थोड़ी देरी और परेशानी जरूर देंगे। संबंधों में वे आपको सही या गलत रिश्ते दिखाने में सक्षम होंगे, लेकिन 2024 तक इंतजार करना होगा। अगर शनि आपकी कुंडली में सूर्य राशि में है तो 2024 में आपके वित्तीय स्थिति में बहुत सुधार होगा, इसलिए 2024 को ध्यान में रखें। ठीक है, वर्ष 2024 में आपको मेहनत करनी पड़ेगी, लेकिन शनि की दृष्टि से आपको अच्छे काम मिलेंगे। करियर में तरक्की और नई उपलब्धियां आपके लिए तय हैं। काम और प्रमोशन दोनों मिलेंगे। मैंने बताया था कि कौन सी पांच राशियां हैं जिन्हें शनि देव मालामाल बना देंगे। दोस्तों, वीडियो को लाइक और शेयर करना न भूलें। धन्यवाद।